क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला हर बार आता है, ठीक है? और इसका पैटर्न एक ही है तो ध्यान से समझना ये वाला क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन है हम लोग का, प्रूफ करना है tan A plus sec A minus one whole divide by tan A minus sec A plus one. इसको प्रूफ करना है one plus sine A by cos A. इसका अदर पैटर्न भी होता है, जैसे कॉट के टर्म में जहाँ टैन है वहाँ कॉट होगा, जहाँ सेक है वहाँ कोसेक होगा और माइनस वन होगा। तो इसका स्टेप क्या होता है, पहला स्टेप ये होता है, देखो समझो, tan A plus sec A minus जो वन है, ये वन के जगह में हम लोग को लिखना है sec square A minus tan square A, ठीक है। नीचे होगा हम लोग का tan A minus sec A plus one. Step देखो याद रखो, ये वाला टर्म को, पहला दो टर्म को वैसे ही रहने दिए, जो एंड वाला वन है एंड वाला वन की जगह में लिखे sec square minus tan square. अब sec square A minus tan square A इसलिए लिखे क्योंकि sec square A minus tan square A क्या होता है, वन होता है, ठीक है। जब वन होता है तो इसको वन को हम इस टर्म में ब्रेक किए। अब क्योंकि ये A square minus B square के फॉर्म में है तो इसको नेक्स्ट स्टेप में क्या लिख सकते हैं, sec A plus tan A, ये पहला वाला था, यही वाला टर्म को आगे पीछे लिख दिए, ठीक है, माइनस यहाँ इस टर्म को ब्रेक करेंगे A square minus B square, तो क्या लिख सकते हैं, sec A plus tan A, ठीक है, फिर क्या होगा sec A minus tan A, ठीक, होल डिवाइड बाय यहाँ क्या होगा हम लोग का, नीचे एज इट इज रहेगा tan A minus sec A plus one. अब देखो यहाँ पे सेक ए प्लस वन और सेक ए प्लस वन दोनों जगह है sec A plus tan A. Sec A plus tan A को अगर कॉमन निकालते हैं, sec A plus tan A, ठीक है, sec A plus tan A को कॉमन निकालेंगे तो पहला टर्म में से क्या बचेगा, यहाँ से अगर sec A plus tan A निकल गया तो बचेगा वन माइनस, यहाँ में देखते हैं, ठीक है, यहाँ पे sec A minus tan A था तो ब्रैकेट में हम लिख देते हैं फिर से sec A minus tan A whole divide by जो था उसको लिख दिए, क्या है हम लोग का tan A minus sec A plus one, ठीक है। अब यहाँ एक चीज देखो, इसको हम लोग ब्रैकेट के अंदर में अगर सॉल्व करेंगे तो ब्रैकेट के अंदर में सॉल्व होके क्या आएगा, ये टर्म ऐसी रह जाएगा, sec A plus tan A वैसी रह गया, ठीक है। और यहाँ अगर ब्रेक करते हैं, ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो क्या होगा, वन प्लस माइनस क्या होगा, माइनस सेक ए, ठीक है, और यहाँ पे माइनस माइनस क्या होगा, plus tan A, whole divide by क्या होगा हम लोग का, tan A minus sec A plus one. अब यहाँ देखो, देखो इस tan A के आगे प्लस है, यहाँ पे भी tan के आगे प्लस है, सेक के आगे माइनस है, यहाँ भी सेक के आगे माइनस है, यहाँ पे वन के आगे क्या है प्लस, यहाँ पे भी प्लस, मतलब ये दोनों टर्म अल्टीमेटली क्या है, सेम है। जिसको नहीं समझ में आ रहा है उसको अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों टर्म सेम है तो ये दोनों टर्म कट गया, जब कट गया तो बचा क्या हम लोग का, बचा है हम लोग का sec A plus tan A. अब जब sec A plus tan A हम लोग को आंसर किसमें चाहिए, साइन और कॉस के टर्म में, ठीक है। तो साइन और कॉस के टर्म में इसको ब्रेक करेंगे तो इस सेक ए को क्या लिखेंगे, one by cos A plus tan A को क्या लिखेंगे, Sine A by cos A, ठीक है। अब यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो एलसीएम लेंगे क्या आएगा, कॉस ए, यहाँ आएगा one plus sine A, hence proved, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला हर बार आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी टाइप का है, यही वाला पैटर्न यूज करेंगे, लेकिन जहां पे टैन था वहां पे कॉट हो गया, ठीक है। तो क्वेश्चन में प्रूफ क्या करना है, cot A plus cosec A minus one whole divide by cot A minus cosec A plus one, इसको प्रूव करना है one plus cos A by sine A, ठीक है। सबसे पहला स्टेप क्या था, ये वाला वन को कन्वर्ट मारना है, ठीक है। तो देखो इसको लिखते हैं cot A plus cosec A, ये जो माइनस वन है, वन की जगह क्या लिख सकते हैं हम लोग, cosec square A minus cot square A, whole divide by क्या होगा हम लोग का, cot A minus cosec A plus one, ये वाला ऐसे रहा। अब देखो A square minus B square, तो A square minus B square ऊपर में ब्रेक किए थे A plus B A minus B, तो यहाँ पे भी ब्रेक करेंगे, यहाँ ब्रेक करेंगे तो ये टर्म ऐसे लिखा जाएगा cot A plus cosec A, ठीक है, माइनस, देखो A square minus B square, इसको क्या लिख सकते हैं, cosec A plus cot A, और क्या होगा हम लोग का, cosec A minus cot A, जगह नहीं था इसलिए नीचे लिख दिया। ये वाला क्या होगा हम लोग का, cot A minus cosec A plus one, ये वाला होगा। अब देखो यहाँ पे A plus B A plus B term आ गया, तो A plus B A plus B का टर्म को हम निकाल सकते हैं ना कॉमन, तो कॉमन निकालेंगे तो क्या आएगा, cot A plus cosec A, ये टर्म कॉमन निकल गया, तो बचेगा क्या यहाँ पे, यहाँ पे बचेगा वन माइनस इस, ये एक टर्म था हम लोग का, मतलब cosec A plus cot A into cosec A minus cot A, ये टर्म अगर निकल गया तो बचेगा ये वाला टर्म, तो उसको लिख देते हैं ब्रैकेट में। अगर हम ब्रैकेट डायरेक्टली सॉल्व करते जैसे ऊपर किए थे, तो माइनस देखो कॉमन, ये वाला तो कॉमन निकल गया ये वाला टर्म, तो बचेगा ये वाला, ये वाला लिखना है, मतलब माइनस ये वाला टर्म। अब माइनस प्लस क्या होगा, माइनस, तो डायरेक्टली लिख देते हैं माइनस कोसेक ए, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, तो यहाँ डायरेक्टली लिख दिए कॉट ए, मतलब ऊपर जो स्टेप किए थे ना एक स्टेप हम हटा दिए, ठीक है, ब्रैकेट को नहीं लिखे, डायरेक्टली हम सॉल्व कर दिए। होल डिवाइड बाय क्या होगा हम लोग का वन, यहाँ पे इसको अरेंज करके लिखते हैं वन, ये वाला क्या है minus cosec A plus cot A. देखो फिर आ गया हम लोग का टर्म, ऊपर टर्म और नीचे टर्म क्या आ गया सेम, तो ये दोनों टर्म क्या होगा कट जाएगा, तो बचा क्या हम लोग का, बचा हम लोग का cot A cot A plus cosec A. अब कॉट ए को क्या लिख सकते हैं, cos A by sine A, ठीक है, और ये वाला टर्म क्या होगा वन बाई साइन ए। अब एलसीएम लेंगे तो एलसीएम लेंगे क्या आएगा, एलसीएम आएगा हम लोग का साइन ए, आ गया वन प्लस कॉस ए। देखो ये वाला चीज प्रूफ करना था, ये वाला चीज आ गया हम लोग का आरएचएस, ठीक है, हेंस प्रूव्ड। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सेक का power four a minus tan का पावर फोर ए इसको प्रूफ करना है one plus two tan square a. तो यहाँ देखो, सबसे पहले देखो ये पावर फोर है, यहाँ भी पावर फोर है। तो पावर फोर को हम लोग जब भी रहता है तो उसको कन्वर्ट मारते हैं स्क्वायर के टर्म में। तो इस टर्म को हम लोग अगर सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करके ऐसे लिख सकते हैं। सेक का पावर फोर है, यहाँ लिख सकते हैं हम लोग। सेक्स स्क्वायर ए का whole square minus tan square A का होल स्क्वायर। देखो a square minus b square के फॉर्म में आ गया। अब a square minus b square के फॉर्म में आया तो वो ब्रेक होगी क्या होता है? A plus b a minus b. तो इसको टर्म को क्या लिख सकते हैं? Sec square A plus tan square A. और क्या होगा हम लोग का? Sec square A minus tan square A. कैसे हुआ देखो बता रहे। A square minus b square क्या होगा? ए स्क्वायर है ना, ए के जगह क्या है हम लोग का? सेक्स स्क्वायर ए है, बी के जगह क्या है? टेन स्क्वायर ए। तो ए ए का स्क्वायर माइनस बी का square, a plus b, a minus b, break हुआ। हम लोग को पता है sec square minus tan square का फॉर्मूला क्या होता है? One. Sec square minus tan square का वैल्यू क्या आएगा? वन। जब इसका वैल्यू वन आना है तो इस जगह डायरेक्टली लिख सकते हैं वन। अब वन अगर लिखेंगे तो ये बचेगा क्या? ये वाला टर्म बचेगा। तो बचा क्या हम लोग का? Sec square A plus tan square A. ये वाला क्या हो गया? ये वाला वैल्यू का वैल्यू वन हुआ तो वन इंटू एनीथिंग की यही टर्म बचेगा। हम लोग को प्रूफ क्या करना? वन प्लस टू टेन। देखो यहाँ टेन के टर्म में प्रूफ करना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं? जो सेक है उसको टेन के टर्म में कन्वर्ट मार सकते हैं। हम लोग को पता है सेक और टेन का रिलेशन क्या होता था, याद है कन्वर्जन में बताए थे, sec square A minus tan square A का वैल्यू क्या होता है? वन। तो अगर सेक्स स्क्वायर ए का वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगा? One plus tan square A. तो सेक्स स्क्वायर की जगह क्या लिख सकते हैं? One plus tan square A plus tan square A. देखो दोनों को ऐड होके आंसर क्या आ रहा है? One plus two tan square A. यही वाला है हम लोग का क्या? आर एच एस। देखो हेंस प्रूव्ड। ठीक है, चलो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन है हम लोग का tan square A whole divide by one plus tan square A plus cot square A whole divide by one plus cot square A, इसको वन प्रूव करना है। ठीक है, सबसे पहला चीज देखो यहाँ पे वन प्लस टेन स्क्वायर का वैल्यू कुछ होता है, ऊपर में हम लोग देखे थे ना sec square minus tan square one होता है। तो सेक्स स्क्वायर क्या होता है? वन प्लस टेन स्क्वायर। तो जहाँ पे वन प्लस टेन स्क्वायर है वहाँ क्या लिख सकते हैं? सेक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। तो लिखेंगे क्या term? Tan square A whole divide by sec square A plus यहाँ क्या होगा? Cot square A whole divide by one plus cot square क्या होता है? कोसेक स्क्वायर ए। ठीक है, अब यहाँ देखो tan square A by sec square A, tan को क्या लिख सकते हैं? Sine square A whole divide by cos square A. ठीक है, इंटू ये जो सेक्स स्क्वायर क्या होता है, सेक और कॉस का रिलेशन क्या होता है? सेक होता है वन बाई कॉस। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं? वन और ऊपर हो जाएगा हम लोग का कॉस स्क्वायर ए प्लस, ये प्लस है, ये वाला प्लस। ठीक है, अब कॉट स्क्वायर ए को ब्रेक करते हैं, कॉट स्क्वायर क्या होगा हम लोग का? Cos square A by sine square A. ठीक है, इंटू ये जो कोसेक स्क्वायर है इंटू मल्टीप्लाई होकर क्या आएगा? साइन स्क्वायर ए आएगा। अब यहाँ देखो ये टर्म इससे कटा, ये टर्म इससे कटा, sine square plus cos square, sine square plus cos square का वैल्यू क्या होता है? वन होता है। तो इसका आंसर आ गया वन, ये है R H S, hence proved. ठीक है, देखो थोड़ा सा स्पेस बचा था तो एक लास्ट क्वेश्चन भी कवर कर ही लेते हैं, ठीक है? तो लास्ट क्वेश्चन है हम लोग का tan A plus sine A whole divide by tan A minus sine A इसको प्रूव करना है sec A plus one by sec A minus one अब यहाँ देखो tan A plus sine A तो देखो टैन और साइन का तो कोई रिलेशन होता नहीं, ना ही रैशनलाइज होगा तो हम लोग टैन को कन्वर्ट मारेंगे साइन और कॉस के टर्म में। तो टैन को अगर कन्वर्ट मारेंगे, क्या लिख सकते हैं? Sine A by cos A plus क्या होगा हम लोग का? Sine A whole divide by sine A by cos A minus क्या होगा? साइन ए ठीक है? अब देखो दोनों में से साइन अगर कॉमन निकाल दिए, साइन ए को अगर कॉमन निकाल दिए तो बचेगा क्या? One by cos A minus one whole divide by, यहाँ भी साइन ए कॉमन निकाल देते हैं तो बचेगा क्या? One by cos A minus one. देखो साइन से साइन कटा और ऊपर प्लस था, ठीक है? अब देखो वन बाई कॉस ए का वैल्यू क्या आता है? वन बाई कॉस ए का वैल्यू होता है सेक ए, तो होगा sec A plus one by sec A minus one. देखो तीन स्टेप का आंसर था, प्रूव हो गया, ठीक है।